हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल Nk MATHS पे। बहुत लोगों के कमेंट आ रहे थे कि ज्योमेट्री मैंने करा दिया, CHSL में जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे वैसे ही ट्रिगो मैंने करा दिया, लेकिन अलजेब्रा और मेंसुरेशन नहीं कराया। तो अभी मैंने अलजेब्रा स्टार्ट किया है और अलजेब्रा के जितने भी क्वेश्चन लगभग लगभग आपके 90 क्वेश्चन पूछे गए हैं अलजेब्रा के पूरे CHSL 2022 Tier 1 में, ठीक है। तो पूरे 90 क्वेश्चन मैं अलग-अलग तीन पार्ट्स में कवर करूंगा। ये पहला पार्ट है जिसमें आपको फर्स्ट 30 क्वेश्चंस के सॉल्यूशन मिल जाएंगे, ठीक है। वीडियो में क्वेश्चंस जो हैं वो बाईलिंगुअल फॉर्मेट में मिल जाएंगे आपको, और इसी बाईलिंगुअल फॉर्मेट की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप Nk MATHS Nandu Kumar पे मिल जाएगा, वहाँ पे अवेलेबल है, आप जाके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल Nk MATHS पे नए हैं तो ज़रूर से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और Instagram पर भी मुझे फॉलो कर लें, वहाँ पर भी आप मुझसे डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है, या कोई भी सजेशन भी आप ले सकते हैं वहाँ पर डायरेक्ट मेरे पास मैसेज करके। इससे पहले कि वीडियो शुरू हो, मैं चाहूँगा कि बाकी के अरिथमेटिक के चैप्टर्स जो मैंने CHSL 2022 के कराए हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर से देख लें, एडवांस के तो देखे ही देखें। और MTS 2022 का आंसर की आ चुका है, ठीक है। तो जो आंसर की आया है उसका सॉल्यूशन मैं अपलोड कर रहा हूँ, और math के एक सेट का और साथ ही साथ रीजनिंग के एक सेट का मैंने सॉल्यूशन अपलोड कर दिया है। तो आगे की और भी ऐसे अपडेटेड वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रखें Nk MATHS को, ठीक है। बढ़ते हैं आगे और पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन अपने पास है a plus b plus c equal to zero, then what is the value of a cube plus b cube plus c cube और माइनस थ्री ए बी सी। अच्छा, इसका वैल्यू जो होगा वो तो जीरो होगा, लेकिन आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए कि जो a cube plus b cube plus c cube minus three a b c की जो वैल्यू होता है ये होता है a plus b plus c and into का a square plus b square plus c square minus a b minus b c और माइनस का सी ए। अब ये बात समझो, ये चीज जो जीरो दे रखा है, अगर a plus b plus c की वैल्यू जीरो है तो जीरो को हम किसी भी चीज से मल्टीप्लाई कर लें, आंसर तो जीरो ही रहेगा। सो that option first का जो आंसर है वो है अपने पास option D, right. Now the question number second, we have to find the value of this one. Value find out करना है तो सबसे पहले हमें इसको आपको सिंप्लीफाई करना होगा। तो वन प्लस एक्स स्क्वायर तो एज it is रहने देना चाहिए हमें, क्योंकि इसको और ज़्यादा सिंप्लीफाई नहीं कर सकते हम। वन माइनस एक्स भी सेम टू सेम रहेगा। इस डिवाइड को अगर मैं मल्टीप्लाई में लिखूंगा तो ये एक्स माइनस वन ऊपर चला जाएगा, ठीक है। और अगर मैं उसमें से माइनस वन कॉमन भी ले लूँ तो वो एक्स माइनस वन से वन माइनस एक्स हो जाएगा, divided by one minus x cube है। वन माइनस एक्स क्यूब को आप कैसे लिखोगे, a cube minus b cube, तो ए माइनस बी यानी कि वन माइनस एक्स इंटू का लिखोगे आप a square plus a b और प्लस बी स्क्वायर, यानी कि ए स्क्वायर तो वन का स्क्वायर और प्लस एक्स, ठीक है, और प्लस बी का स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर, ये चीज़ हम लिखेंगे, ठीक है ना। अच्छा, आगे जो थर्ड है आपका ये है x into one minus x upon one plus x, यही चीज़ है। आप कैंसिल आउट कर लो, जैसे इससे ये कैंसिल आउट हो रहा है हमने कैंसिल कर दिया, इससे ये कैंसिल आउट हो रहा है कैंसिल कर दिया, बाकी कहीं कुछ कैंसिल आउट करने लायक नहीं बचा, ठीक है। तो जो बच रहा है उसको हम लिख देते हैं। ऊपर बच गया आपका x और into x square plus one, और नीचे ये चीज़ आपका बच गया यहाँ पे वन प्लस एक्स और इंटू का one plus x plus x square, ठीक है। ऐसे में अगर ये चीज़ बच रहा है फिर तो किसी भी ऑप्शन से मैच नहीं कर रहा है, और आगे इसको सॉल्व कर लें भी अगर तो मुझे नहीं लगता है कुछ फ़ायदा होगा। एक काम करने दीजिए, मुझे एक बार चेक करने दीजिए, या तो क्वेश्चन में एरर होगा फिर। देखो मैंने देख लिया यहाँ पे क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है, ये क्यूब नहीं है, यहाँ पर पावर फोर होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे पावर फोर होना चाहिए। अब अगर यहाँ पे पावर फोर होता तो हम कैसे सॉल्व करते, फिर ये चेंज हो जाता। देखो यहाँ से जो हमने ये सब कट किया है वो तो अपने जगह पे ठीक है, बस यहाँ पर चेंज होता, ठीक है। क्या लिखते हैं यहाँ पर हम, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ये one square minus x square का होल स्क्वायर है तो a square minus b square हो गया। फिर इसको मैं क्या लिखता, अब मैं लिखता इसको वन माइनस एक्स स्क्वायर और into one plus x square. अब फिर जो वन माइनस एक्स स्क्वायर है ये फिर से a square minus b square है, तो इसको मैं वन माइनस एक्स और इंटू का वन प्लस एक्स लिख देता, और इंटू का वन प्लस जो एक्स स्क्वायर है वो तो रहता ही रहता, ठीक है, ये प्लस है। अब देखो जो कैंसिल आउट हो रहा है उसको कैंसिल कर लो, तो ये इससे कैंसिल हो ही चुका है और ये वाला इससे कैंसिल हो ही चुका है, ठीक है। अब ऊपर बचता आपका वन प्लस एक्स स्क्वायर, वो इससे कैंसिल हो रहा है, तो ऊपर बच गया माइनस और एक्स, और नीचे बच गया ये वन प्लस एक्स और ये वन प्लस एक्स, यानी कि वन प्लस एक्स का whole square. So option second जो है वो राइट आंसर है, ठीक है। जो थर्ड क्वेश्चन है अपने पास आप देख सकते हैं k plus one by k की वैल्यू टू हो गई। यहाँ से मैं k plus one by k की वैल्यू टू लिख सकता हूँ और ऐसे कंडीशन में k की वैल्यू हम वन लेते हैं। अगर माइनस टू होता तो हम k के जगह पर माइनस वन ले लेते और इसका आंसर भी टू ही आएगा, क्योंकि जब k की वैल्यू वन है दोनों जगह वन वन पुट करोगे तो आंसर टू ही रह जाएगा, राइट। थर्ड का जो आंसर है अपने पास वो आ गया दो, ठीक है। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। ये देखो अब इसके बीच में इन्होंने कोई चिन्ह ही नहीं लगाया, तो ये गलत बात हो गया यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर प्लस है एक्चुअली में और वैल्यू भी प्लस वाला ही पूछा गया है, ठीक है।
तो ये प्लस होगा and this is also plus. अब देखो ये प्लस है तो पहले हमें स्क्वायर निकालना होगा, इसका तो फॉर्मूला आपको पता होगा। अगर आपको x plus one by x की वैल्यू k गिवन है तो x क्यूब और plus one by x cube हम कैसे निकालते हैं, k का क्यूब और माइनस का थ्री के। तो ओवरऑल k की वैल्यू तो होनी ही चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से देखो अगर मैं पावर हाफ करना चाहता हूँ यानी x square plus one by x square लिखना चाहूंगा तो इसमें दो ऐड करके स्क्वायर रूट ले लूंगा, यानी कि 49 का स्क्वायर रूट सेवन। अगर मैं फिर से दो ऐड करके स्क्वायर रूट ले लूँ तो फिर से ये पावर हाफ हो जाएगा, यानी x plus one by x आ जाएगा और ये नौ का स्क्वायर रूट हो जाएगा तीन। और ये चीज आ गया तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो, तीन का क्यूब सत्ताईस और माइनस तीन तीन नौ, ये कितना आ जाएगा अट्ठारह। So option C will be the answer. Next question जो है फाइव आपके पास यहाँ से k plus one by k की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का टू। और मैंने बोला था ऐसे केस में k की वैल्यू हम माइनस वन लेते हैं, तो अगर इसमें माइनस वन पुट करोगे माइनस वन के पावर सत्रह और ये माइनस ग्यारह का पावर सत्रह, दोनों ही माइनस वन माइनस आएगा तो आंसर माइनस दो बन जाएगा, ठीक है। देखो माइनस वन का पावर ग्यारह करोगे तो ये भी माइनस वन ही आएगा और ये भी माइनस वन ही आएगा, तो दोनों का जो सम हो गया वो माइनस टू हो गया। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो आंसर बन रहा है वो ऑप्शन फर्स्ट। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स में अगर आप बात करो तो आपको इसकी वैल्यू बतानी है ओवरऑल, ए प्लस बी और प्लस टू सी और into a square plus b square plus two c का स्क्वायर है, फिर a b minus b c minus c a. तो ये ओवरऑल अभी मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था a cube plus b cube और plus c cube minus three a b c का फॉर्मूला क्या था, a plus b plus c और into a square plus b square और प्लस सी स्क्वायर माइनस का ए बी और माइनस का बी सी और माइनस का सी ए। यही सेम फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है यहाँ पर। देखो बस टू सी लिख लिया है, अगर यहाँ जो टू लगेगा तो ये टू सी यानी एट का क्यूब आ जाएगा, ठीक है, और ये टू सी का स्क्वायर यानी ये फोर सी स्क्वायर आएगा, और यहाँ पर एक टू एक्स्ट्रा लग जाएगा क्योंकि सी है, और यहाँ पर भी टू एक्स्ट्रा लग जाएगा क्योंकि सी है। बस यही आंसर होगा। देखो शुरू में आपका, अब यहाँ पर सी के जगह पर अगर आप टू रखोगे तो ये सिक्स आ जाएगा, तो ये आपका आंसर बनेगा a cube plus b cube plus eight c cube. Eight c cube किस में है भाई, यहाँ पर है, और माइनस का सिक्स ए बी सी, तो ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। X square plus y square given है, एक्स माइनस वाई गिवन है, तो हमें ये बताना है। इसके पास का कोई सा भी स्क्वायर आप ढूंढ लो, जैसे इसको 25 और 4 में हम तोड़ सकते हैं। 25 जो है वो 5 का स्क्वायर है और 4 जो है वो 2 का स्क्वायर है। तो अगर मैं x के जगह पर 5 और y के जगह पर 2 रख लूं तो क्या इनका डिफरेंस 3 बन रहा है? आप बोलोगे बिल्कुल बन रहा है, यानी कि x की जगह पर 5 और y के जगह पर हम 2 रख सकते हैं। तो यहाँ पे 5 और यहाँ पे 2 रखोगे तो 5 दूना दस चौके चालीस आ जाएगा। ऑप्शन ए जो है वो आंसर हो गया। बाकी इसको आप बाई फॉर्मूला भी सॉल्व कर सकते थे, उतना मुश्किल नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें तो पावर फोर दिया है और ये पूछ रहा है, पहले इसको हम स्प्लिट करते हैं यानी कि सिंप्लीफाई करते हैं, तो क्यूब से सबको भाग कर देते हैं। इसको हम ऐसे a to the power six by a cube और plus one by a cube लिख सकते हैं। ये चीज काटोगे तो ये ए क्यूब और plus one by a cube आ गया। फॉर्मूला फिर से वही लग जाएगा आपका के का क्यूब और माइनस का थ्री के, या आप चाहो तो के कॉमन लेके इसको के स्क्वायर माइनस थ्री भी लिख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर देखो अगर मैं फिर से पावर हाफ करूंगा यानी कि ये स्क्वायर लिखूंगा तो इसमें दो ऐड करके और स्क्वायर रूट लेंगे तो एक सौ छियानवे का स्क्वायर रूट चौदह। अब अगर मैं a plus one by a लिखना चाहूँ तो फिर से दो ऐड करके और स्क्वायर रूट लेंगे तो चौदह और दो सोलह का स्क्वायर रूट चार, यहाँ पे चार पुट कर दो आप, ठीक है। तो अगर चार पुट करोगे तो चार का क्यूब चौंसठ और माइनस का चार तिया बारह, यानी कि आ जाएगा बावन। तो ऑप्शन बी जो है वो सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट आंसर है वो है बी। क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, इसका वैल्यू पूछ रहा है क्या होगा, ठीक है। अगर इसका वैल्यू पूछ रहा है तो देखो पावर पहले हम देखो पावर तो एट ही होगा हर हाल में, तो यहाँ पे पावर फोर है, फिर चार और दो छः और एक सात और एक आठ, यानी कि पावर एट होने वाला है, ये बात तो फिक्स है। तो अगर पावर एट होने वाला है तो ये पावर फोर वाला तो आंसर नहीं बनेगा, ठीक है। बाकी अब सॉल्व करके देख लो कि क्या बन सकता है। देखो अपॉन में कोई चीज नहीं लिखा है तो अपॉन में आंसर आने से रहा, इस दोनों में से कोई आंसर होगा, ठीक है। तो चलो हम लिखते हैं इसको। अब एक चीज समझ लो, जैसे मान लो अगर हम यहाँ से पहले इसको सॉल्व कर लें, ठीक है, ये लिखा है ए माइनस बी, ठीक है, और इंटू बी प्लस ए को मैं ए प्लस बी लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। और ये A square plus B square और इंटू का ये two A to the power four plus two और B to the power four, मैंने ऐसे इसको लिख लिया। अब ये जो बनेगा ये तो बन गया A square minus B square, और ये जो इससे मिलेगा A square plus B square से, तो वो ये पावर फोर बन जाएगा, यानी कि इसको मैं ये लिखूंगा कि ये A to the power four और minus B to the power four हो गया। इसका टू अगर मैं कॉमन ले लूँ तो ये A to the power four plus B to the power four बनेगा, और दो को मैं कॉमन लिख लेता हूँ तो ये दो ऐसे ही रह जाएगा, और ये पावर फोर जो है पावर एट बन जाएगा, A to the power eight और बी टू द पावर एट। तो ऑप्शन सेकंड जो है वो राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। अगर क्वेश्चन नंबर टेन की बात करो, A plus B plus C zero दिया है और ये चीज़ दे रखा है A square plus B square plus C square, तो four A plus four A B plus four B C और फोर सी ए पूछ रहा है, ठीक है। देखो इसमें से आप चाहें तो हम फोर कॉमन ले सकते हैं, तो ये बनेगा A B plus B C और प्लस का सी ए, इसकी वैल्यू बतानी है, तो A B plus B C plus C A निकालना पड़ेगा, ठीक है। ये कैसे निकलेगा, यहाँ से हम दोनों साइड स्क्वायर कर लेते हैं। जैसे मान लो हमें ये पता है कि A plus B plus C जो है ये जीरो दिया है, अगर मैं दोनों साइड ही स्क्वायर करूं तो इसका स्क्वायर कितना बनेगा, A square plus B square plus C square और प्लस टू टाइम्स ऑफ ये जो पूछ रहा है, मान लो इसको मैं के बोल दूं तो टू टाइम्स ऑफ के बनेगा, यानी कि A B plus B C plus C A, और राइट साइड में जीरो का स्क्वायर जीरो ही होता है। अब यहाँ पे देखो आपको A square B square C square का वैल्यू चालीस है, तो टू के का वैल्यू माइनस का चालीस आ जाएगा, क्योंकि इसकी वैल्यू चालीस है, तो के की वैल्यू आ गई माइनस की बीस, तो यहाँ माइनस बीस रखेंगे तो बीस चौके अस्सी, माइनस का अस्सी आंसर आएगा, यानी कि ऑप्शन सी। अगर मैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करूं अब, ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 11 में आपको बोला गया है एक्स सेवन वाई टू, तो इसकी वैल्यू बता दो। ये तो वैल्यू आप पुट कर लोगे, ये होमवर्क हो गया। चलो अब होमवर्क का आंसर कैसे लिखना है, हैश टैग Nk maths, बिल्कुल भी आपको कोई गैप नहीं देना है। फिर उसके बाद आ, फिर यहाँ से आपको स्पेस देकर लिखना है क्वेश्चन नंबर 11 और इसका आंसर ए बी सी डी जो भी बने। एंड आई होप कि आप जरूर से इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करोगे। ये देखो ये 8 दे रखा है और पावर 4 पूछ रहा है, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Nk maths को नहीं सब्सक्राइब किया है दोस्तों और Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के और फॉलो करने का कोई सा भी आपको फी नहीं पे करना होता है। Definitely you should subscribe our YouTube channel that is Nk maths. You can also follow me on Instagram, ठीक है। तो पावर 8 निकालना है, दो बार स्क्वायर करना होगा। पहली बार स्क्वायर करोगे तो ये A square plus one by A square आएगा। और ये चीज़ याद रखना कि अगर A plus one by A की वैल्यू के है तो अगर मैं स्क्वायर लिखूं तो ये कैसे निकलता है, के स्क्वायर माइनस टू। तो अगर मैं स्क्वायर कर रहा हूं तो ये 8 का स्क्वायर चौंसठ माइनस दो बासठ आ जाएगा। अब फिर से जो मैं स्क्वायर करूंगा तो स्क्वायर का स्क्वायर करने पर ये पावर 4 हो जाएगा डेफिनेटली, और इधर आ जाएगा आपका बासठ का स्क्वायर माइनस दो। तो बासठ का स्क्वायर और माइनस दो अगर हम करें, अब पावर जो करेंगे हम तो देखो लास्ट डिजिट 2 है, 2 का स्क्वायर आएगा 4 और माइनस का या 2 लास्ट डिजिट 2 आएगा और लास्ट डिजिट 2 ऑप्शन सी में है, तो ऑप्शन सी अपना आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ये दे रखा है 9 से अगर मैं सबको काट ही दूं तो क्या ही फर्क पड़ेगा, यहाँ से A plus B plus C आ जाएगा 9, 9 कॉमन लेके मैं 81 को 9 टाइम्स कट कर रहा हूँ। यहाँ से भी अगर मैं 4 कॉमन ले लूँ तो ए बी और प्लस बी सी और प्लस सी ए, इसकी वैल्यू आ जाएगी चार चौके सोलह चालीस, ठीक है। और ये पूछ रहा है आपसे अगर मैं 6 कॉमन ले लूँ तो ये A square plus B square plus C square पूछ रहा है, तो दोनों साइड हम फिर से स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। दोनों साइड जो स्क्वायर करोगे इस वाले को तो ये बनेगा A square plus B square plus C square और प्लस टू इंटू ए बी और प्लस बी सी और प्लस सी ए, और राइट साइड में आ गया 9 का स्क्वायर इक्यासी, यही आएगा। अच्छा अब देखो, अब यहाँ पर एक काम कर सकते हैं हम, हमें तो ये बताना है कि A square plus B square plus C square क्या होगा, इसको मैं के लिख देता हूँ और प्लस टू टाइम्स ऑफ ये A B B C C A के जगह पर 40 लिख दूंगा तो ये ओवरऑल 80 बन जाएगा, ठीक है। ये मैं साफ सुथरा लिख देता हूँ, ये 80 और राइट साइड में 81, तो यहाँ से के की वैल्यू 1 आ गई, तो यहाँ पर 6 और into A square B square C square तो 1 हो गया, 6 इंटू वन सिक्स ही रह जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगर मैं 14 की बात करूँ यहाँ पर, तो फोर्टीन के लिए आपको बोला गया है A square plus B square, इसकी वैल्यू बतानी है ओवरऑल, तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला इन्होंने पूछा है, ओवरऑल बात वही है। तो ये A square B square C square minus A B minus B C minus C A और A plus B plus C, तो ये A cube B cube C cube पर चला गया। ए क्यूब यानी ए का क्यूब, बी क्यूब बी का क्यूब और टू सी यानी कि टू सी का क्यूब, तो एट क्यूब आएगा ही आएगा।
सब में एट क्यूब है, यहाँ पे एट क्यूब नहीं है, यहाँ पे है, लेकिन यहाँ पे ये एक्स्ट्रा फोर कहाँ से आ गया भाई, ए तो है, ए का क्यूब ही आता। इन दोनों में अब देखो जो भी है, टू सी है तो आपको पता है थ्री ए बी सी करेंगे तो सी के जगह पर जब टू सी रखेंगे तो ये थ्री टू जा सिक्स आ जाएगा, तो जिसमें सिक्स है वो आंसर होगा, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पर तो एट है, तो ये आंसर नहीं होगा। तो जो फोर्टीन था उसका बी होगा। फिफ्टींथ की बात करें, यहाँ पर आपको बोला है A plus B plus C और फिर से ये लंबा चौड़ा। अच्छा एक चीज आप समझ लो, आपने एक और फॉर्मूला पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो समझ लीजिए आप कि A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, इसका एक और फॉर्मूला होता है that is A plus B plus C, ठीक है, और into one by two of A minus B का square plus B minus C का स्क्वायर और प्लस सी माइनस ए का स्क्वायर। अगर ये आपने फॉर्मूला पढ़ा है तो ये आपके लिए फिर बन गया इजी, क्योंकि इसमें जैसे ही इस टू को मैं इस साइड ला के मल्टीप्लाई कर दूंगा तो यहाँ से ये टू गायब हो, गायब हो जाएगा और बचेगा A plus B plus C और ये सारा जो यहाँ पे लिखा गया है। तो ओवरऑल ये टू यहाँ पर आएगा, इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, वही आंसर होगा two A cube two B cube two C cube और माइनस का सिक्स। तो ऑप्शन सी यहाँ पर नजर आ रहा है सही यहाँ पर आंसर, ठीक है, क्योंकि सिक्स बाकी किसी में तो है ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन में ये माइनस दो दे दिया, तो आपको मैंने बोला था कि x plus one by x minus दो होगा तो x की जगह पर माइनस वन रख सकते हैं हम। ये माइनस वन रखोगे तो ये तो माइनस वन ही रह जाएगा, और ये चूंकि पहले से ही नेगेटिव में है तो ये प्लस का वन आ जाएगा, और ये भी प्लस का वन आ जाएगा, और ये भी प्लस का ही वन आएगा, तो ये जीरो होगा और दो बच गया तो दो आपका आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन फोर्थ, ठीक है। सिक्सटीन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन फोर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक मिनट, सिक्सटीन में आंसर फोर नहीं है यार, कुछ गलत कर दिया क्या हमने? देखो यहाँ पर पावर सेवन लिखना है, तो अगर मैं वन रखूंगा तो डेफिनेटली ये तो माइनस वन ही बनेगा, और मान लो अगर मैं इसको, अच्छा अच्छा सॉरी, ये माइनस वन बनेगा, सॉरी सॉरी सॉरी, देखो यहाँ पर थोड़ा सा मैंने गलत कर दिया। देखो जैसे मान लो x to the power minus seven लिखा है, इसको हम लिख सकते हैं कि ये one by x to the power seven हुआ, माइनस हटाएंगे तो। अब one by x to the power seven, अगर मैं x को माइनस वन ले रहा हूँ तो ये अभी भी तो माइनस वन ही देगा, तो ये हो गया आपका माइनस वन और ये भी माइनस वन हो गया, पावर चूंकि ऑड है इसलिए इन दोनों में पावर इवन है, चाहे आपको पता होगा कि इवन ऑड नेगेटिव में भी होता है, तो ये पावर अगर इवन है तो डेफिनेटली माइनस का पावर इवन होगा तो वो पॉजिटिव ही बनेगा, तो ये दो प्लस का और दो माइनस का आंसर जीरो आएगा, ऑप्शन बी सही है यहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़े, इसमें ए माइनस फोर का होल क्यूब पूछ रहा है, तो ए माइनस बी का होल क्यूब आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, ये क्या होता है, this is A cube minus B cube और minus three A square B और प्लस होता है थ्री ए और बी स्क्वायर। तो ये चीज चेक कर लो, A cube minus B cube यानी कि ए का क्यूब और फोर का क्यूब यानी कि चौंसठ, वो भी माइनस में, देख रहे हो यहाँ पर बी क्यूब माइनस है, यहाँ ये चीज माइनस में नहीं है, गलत हो गया, यहाँ है, यहाँ है और यहाँ नहीं है तो ये भी गलत हो गया। दो ऑप्शन में चेक करो, A cube minus B cube. अच्छा देखो बी स्क्वायर वाला पॉजिटिव होगा, बी स्क्वायर का मतलब चार का स्क्वायर जिसमें सोलह होगा वो पॉजिटिव होगा, और इसमें देखो इसमें तो एक ही नेगेटिव है, ये भी गलत हो गया, ऑप्शन सी सही होगा। यहाँ पे देख रहे हो ना दो जगह नेगेटिव चाहिए और सी वाले ऑप्शन में यहाँ पर एक ही जगह बस नेगेटिव दे रखा है, तो ये ऐसे भी गलत है। क्वेश्चन नंबर 18 की अगर मैं बात करूँ, अभी हम 17 पर थे, एटीन्थ में ये दे रखा है और आपसे ये पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक काम कर सकता हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा एरर है, ये क्यूब होना चाहिए वरना तो ये निकल ही नहीं पाएगा आंसर, ठीक है। क्यूब होगा, मैंने चेक कर लिया है। क्यूब कैसे निकालते हैं अभी मैंने फॉर्मूला बताया था, आप लिखोगे के का क्यूब माइनस थ्री के, के की जगह पर थ्री पुट कर दो, थ्री का cube twenty seven minus three six जा आ, आपका हो गया, सॉरी थ्री थ्री जा नाइन, तो ये आ गया आपके पास अट्ठारह, यानी कि ऑप्शन बी जो है वो सही उत्तर है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है अपने पास क्वेश्चन नंबर 19, यहाँ पे आपको बोला गया है दोस्तों alpha plus A by alpha की वैल्यू टू है, और या ए ही मान लो आप, जो मान लो B plus one by B की वैल्यू ये है, ये पूछ रहा है। देखो मैंने ये आपको बता दिया कि जब भी A plus one by A two होगा तो ए की वैल्यू वन लेनी है, और अगर माइनस टू होगा तो बी की वैल्यू माइनस वन लेनी है। अब देखो इसकी वैल्यू भी टू आ जाएगी क्योंकि ये वन और ये वन रखेंगे, इसकी वैल्यू माइनस टू आ जाएगी, माइनस टू नहीं आएगा, माइनस वन है तो स्क्वायर करने पर वो भी प्लस टू ही आ जाएगा, तो ओवरऑल आंसर फोर होगा। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का जो आंसर निकला दोस्तों वो निकला अपने पास फोर, यानी कि क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें तो ए क्यूब और इक्वल टू दिया है बी क्यूब और प्लस इतना ऐसे ही ए माइनस बी दिया है, इसकी वैल्यू बतानी है, ठीक है। आप चाहो तो इसमें टू को कॉमन भी ले सकते हो, अगर दो कॉमन लोगे तो अंदर बच जाएगा A square plus A B और प्लस बी स्क्वायर। अब ये पता होना चाहिए तब उसको दो से मल्टीप्लाई कर दें तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, देखो एक काम कर लेते हैं, यहाँ से मान लो मैं बी को इस साइड लेके आ जाऊं तो ये बनेगा ए क्यूब और माइनस बी क्यूब और राइट साइड में बन गया आपका नौ सौ अट्ठासी। A cube minus B cube का अगर मैं फॉर्मूला अप्लाई कर दूं तो ये हो जाएगा ए माइनस बी इंटू का A square plus B square और प्लस का ए बी, और राइट साइड में नौ सौ अट्ठासी तो है ही। अच्छा ए माइनस बी फोर दे रखा है तो ये हो गया फोर इंटू ए स्क्वायर और प्लस ए बी और प्लस बी स्क्वायर और इक्वल टू का नाइन एट एट। फोर से अगर मैं इसको कैंसिल आउट करूं तो ये चार दूना आठ, चार चौके सोलह, चार सत्ते अट्ठाईस, तो ये आ गया value A square plus A B plus B square का। तो हमें जो निकालना था ये यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं, इसके जगह पर आप टू फोर्टी सेवन रखोगे तो ये फोर नाइन्टी फोर आएगा, that is option number D.
राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास A square plus B square plus C square minus two A B और माइनस टू सी ए का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। देखो इसका वैल्यू आपसे पूछ रहा है कि क्या हो सकता है इसमें से। अब एक चीज आप समझो, सॉरी फॉर दैट, लेकिन यार आज की वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चन, अ, गलत टाइप हो गए हैं। यहाँ पे आपका माइनस का टू बी सी होगा, ठीक है, माइनस टू बी सी, या आप लास्ट में भी इसे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो ये बेसिकली फॉर्मूला बन गया, मैं साफ सुथरा शब्दों में यहाँ पर लिख देता हूँ। This is A square plus B square plus C square minus two A B minus two B C और प्लस का टू सी ए। ये किसके बराबर होगा, फॉर्मूला देख के तो आप समझ गए होंगे कि ये A plus B plus C का होल स्क्वायर है, लेकिन कहाँ प्लस आएगा और कहाँ माइनस आएगा ये कैसे पता चलेगा। देखो आप यहाँ पर देखोगे बी इस यहाँ पर है और बी यहाँ पर भी है और दोनों में ही माइनस लगा है, यानी कि बी वाले पार्ट में माइनस लगा है, इसका मतलब कि बी निगेटिव होगा, तो हम लिखेंगे ए माइनस बी और प्लस सी का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये किस ऑप्शन में है, A minus B plus C, ये किसी ऑप्शन में भी नहीं लिखा है, इन्होंने गलत लिख दिया है किसी एक में, क्योंकि देखो ये ऑप्शन और डी वाला, सी और डी तो बराबर ही था, सी में यहाँ पर या फिर डी में आप चेंज कर लो, आंसर यही आएगा, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन में, आपको ये दे रखा है और ये पूछ रहा है A square plus two A. अच्छा बताओ अगर मैं इसमें से ए कॉमन ले लूँ तो कोई दिक्कत होगा? देखिए एक तो यहाँ पर वैल्यू पुटिंग हम आजमा सकते हैं, जैसे ए की वैल्यू मान लो अगर वन रखें तो वैल्यू बहुत छोटी हो जाएगी, टू रखें तो ये एट आएगा और ये दो दूना चार तीन बारह और आठ बीस और छः छब्बीस बहुत छोटा है, तीन रख लें अगर तो ये सत्ताईस दूना चौवन और नौ चार तेरह, ये ए इक्वल टू थ्री पे फिट बैठ जा रहा है, तो यहाँ पे आप ए की वैल्यू थ्री रख दो, अगर ए की वैल्यू थ्री रखोगे तो थ्री का स्क्वायर नाइन और छः नौ छः पंद्रह आ जाएगा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। दूसरा बाई फॉर्मूला आप कर सकते हो इसको ए क्यूब और plus three A square plus three A into one square अगर मैं लिख दूं और वन एड कर दूं दोनों साइड तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब ये बन गया ए प्लस वन का होल क्यूब और इधर बन गया चौंसठ, तो यहाँ से ए की वैल्यू थ्री आ जाएगा। तो इस तरीके से भी आप सॉल्व कर सकते हो। Next question A plus B plus C छः है और ए स्क्वायर बी स्क्वायर दिया है, क्यूब पूछ रहा है, तो सीधी सी बात है हम फॉर्मूला अप्लाई कर लेंगे। लेकिन उससे पहले एक चीज़ और है कि आंसर छः से कटना भी चाहिए, क्योंकि फॉर्मूला में ये तो कॉमन होता है। छः से कौन सा डिवाइड हो रहा है, देखो पाँच चार नौ ये डिवाइड हो रहा है, ये दो और दो चार और तीन सात नहीं डिवाइड हुआ, दो दो चार एक पाँच नहीं डिवाइड हुआ और ये भी डिवाइड नहीं हुआ, तो डेफिनेटली तेईस का पहला ऑप्शन ही आंसर होगा। बाकी चाहो तो आप फॉर्मूला यूज कर सकते हो, यहाँ पर इसका जो फॉर्मूला होता है वो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, A cube plus B cube और प्लस सी क्यूब और minus three A B C. आप लिखोगे A plus B plus C और यहाँ पर लिखोगे दोस्तों A square plus B square plus C square और minus A B minus B C और माइनस का सी। अब इसकी वैल्यू आपको पहले निकालना पड़ेगा यहाँ से दोनों साइड स्क्वायर करके, तो वो लॉन्ग तरीका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ से अगर आप k plus one by k लिखना चाहो तो थ्री आ जाएगा, क्योंकि थ्री का स्क्वायर ही नाइन होता है। और क्यूब का फॉर्मूला मैंने बता ही रखा है कि ये फॉर्मूला होगा। अब इसमें अगर थ्री पुट करोगे तो ये अट्ठारह आएगा। ऐसे कई सारे क्वेश्चन आ गए जिसमें आंसर अट्ठारह ही आ रहा है और क्वेश्चन भी सेम टाइप पे है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे। यहाँ पे पावर फोर दिया है, सॉरी स्क्वायर दिया है और पावर फोर निकालना है, तो एक बार और स्क्वायर कर दो यहाँ पर तो ये पावर फोर बन जाएगा। एक बार और स्क्वायर करोगे तो मैंने बोला था कि जो दिया है उसका स्क्वायर करके दो माइनस करोगे तो चौदह आ जाएगा। सोलह में से दो माइनस करोगे चौदह आ गया। फिर छब्बीस पे आते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में, इसकी वैल्यू बतानी है। ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस ए माइनस बी का होल स्क्वायर, इसका आप डायरेक्ट फॉर्मूला याद रख सकते हो कि ऐसे केस में दोस्तों फॉर्मूला जो बनता है ये फोर ए बी बनता है। इसका फॉर्मूला फोर ए बी जो होगा ये होगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस ए माइनस बी का होल स्क्वायर इसके बराबर। और अगर यहाँ प्लस होता जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर और प्लस ए माइनस बी का होल स्क्वायर, फिर ये बनता two times of A square plus B square, ये याद रखिए। तो यहाँ पे अगर मैं फोर ए बी रख दूं और नीचे ए बी, तो ए बी से ए बी कैंसिल आउट होगा और फोर बचेगा, मीन्स फर्स्ट ऑप्शन ट्वेंटी सिक्स में राइट है। आगे बढ़ जाऊं अगर मैं ट्वेंटी सेवेंथ की बात करूं तो ये ए माइनस बी का क्यूब माइनस ए क्यूब और माइनस ये पूछ रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पर ए बी के जगह पर कोई वैल्यू भी पुट कर लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे अब मान लो यहाँ पर अगर मैं ए और बी के जगह पर वन ही पुट कर दूं तो वैल्यू ये जीरो बन जाएगा। देखो ए और बी यहाँ पे वन रखने से जीरो बनेगा और इसमें भी जीरो बन जाएगा। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है इसमें बी और डी तो आंसर होगा नहीं, इसमें से कोई आंसर होगा। अब टू पुट करके मैं देख लेता हूँ। मान लो अगर मैं टू पुट कर दूं यहाँ पर तो दो में से एक या एक का क्यूब एक हो जाएगा, माइनस दो का क्यूब आठ और प्लस दो का क्यूब यहाँ पर आठ, तो ये आठ से आठ कटेगा, एक आंसर बचना चाहिए। अब इसमें देखो अगर मैं दो पुट कर देता हूँ तो ये वैल्यू तो यार, लेकिन वन आएगा कैसे, एक मिनट रुको। दो मैंने पुट किया और बी को वन पुट किया, अच्छा सॉरी सॉरी बी को मैं वन पुट कर रहा था ना, तो यहाँ पर दो में से एक गया, एक का क्यूब एक और माइनस दो का क्यूब आठ और प्लस वन का क्यूब वन, तो ये हो गया देखो एक और एक दो में से आठ या माइनस का छः, निगेटिव वैल्यू चाहिए और चूंकि ए को दो और बी को एक रख रहे हैं तो ये तो निगेटिव नहीं आएगा, तो ऑप्शन सी सही होगा। आप वैल्यू पुट करके देख भी सकते हैं या डायरेक्ट आप इसका जो है इस, ये जो क्यूब है अपना, आने दो भाई क्वेश्चन, ये जो क्यूब है इसको आप ब्रेक कर सकते हो, ठीक है, फिर आप कैंसिल आउट करके और ये आंसर आप बचा पाओगे इजीली, लेकिन वो टाइम टेकिंग होगा। फिर से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट आ गया आपको k minus one by k, फिर के स्क्वायर और फिर ये लंबा चौड़ा सवाल है, ठीक है। सॉल्व करते हैं, हालांकि ये मैंने शिफ्ट वाइज सॉल्यूशन में पहले करा दिया है ये क्वेश्चन, अगर आपने नहीं देखा है जरूर से देख लीजिए, ठीक है।
देखो अब मैं बात करता हूँ, मान लो जैसे यहाँ पर पावर फोर है, अगर मैं केवल पावर पावर जोड़ूं तो यहाँ पे एक और दो तीन और चार सात और आठ सात पंद्रह और सोलह, कुछ गड़बड़ हो गया लगता है, दो और एक तीन और चार सात और आठ। अच्छा अब देखो जैसे पावर हमने काउंट किया तो ये इकतीस बन रहा है, थर्टी वन। अगर थर्टी वन बन रहा है दोस्तों तो कहीं भी पावर थर्टी वन नहीं दिख रहा है, लेकिन थर्टी टू जरूर दिख रहा है और सिक्सटी फोर दिख रहा है। अब अगर ये ये भी देखो कि अपोन में कुछ नहीं आएगा, अगर ऐसे ऑप्शन देख के आप चलोगे तो मान लो अपोन में अगर हम कुछ लाएं तब ये थर्टी वन से थर्टी टू बन जाएगा, ठीक है। लेकिन ये देखो हम माइनस से मल्टीप्लाई कर रहे थे, माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइनस बनता, फिर उससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे ये माइनस, फिर ये माइनस और फिर इस प्लस को माइनस करेंगे तो वो भी माइनस बन जाएगा। यानी कि जो वैल्यू बनेगी ओवरऑल ये माइनस में बनेगी, k to the power thirty first और minus one by k to the power thirty one. अगर ऐसा बनता है, मान लो एक चीज आप बात समझो, मैं ये एक तरह से आपको बस एग्जाम्पल बता रहा हूँ, तो ऐसे में अगर हमें थर्टी टू लाना है तो हमें k plus one by k से मल्टीप्लाई करना होगा, तभी तो ऊपर वो जाके माइनस बनेगा, ठीक है। ये बात आप समझ रहे हो कि नहीं? अगर ये चीज आप समझ गए तो यहाँ पर डायरेक्ट आप आंसर बताओगे कि जिसमें k plus one by k है वो आंसर होगा। और फिर भी नहीं समझ आ रहा है तो चलो मैं सॉल्व करके दिखाता हूँ आपको। अब शुरू से ही अगर सॉल्व करोगे आप तो पूरा, वैसे पहले मैंने शिफ्ट वाइज सॉल्यूशन में ये चीज़ सॉल्व किया है। देखो यहाँ पर ये माइनस वाला है तो यहाँ पर मैं k plus one by k से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, और चूंकि ऊपर मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो नीचे भी मल्टीप्लाई करना होगा, यानी इन सब के अपोन में भी k plus one by k आ जाएगा। अगर ऐसा किया मैंने तो होगा क्या, देखो ये k plus one by k और k minus one by k, यानी कि a plus b into a minus b, तो ये बन जाएगा आपका k square minus one by k square. अब ये k square minus one by k square और ये k square plus one by k square, फिर से a minus b into a plus b बन गया, तो इनका प्रोडक्ट जो बनेगा ये k to the power four minus one by k to the power four बनेगा। फिर ये देखो a minus b a plus b, इनका प्रोडक्ट पावर एट बन जाएगा, ठीक है। फिर वैसे ही इनका प्रोडक्ट पावर सिक्सटीन बन जाएगा माइनस में, ठीक है। और फिर यहाँ पर प्लस में है ही, तो ये जो बनेगा अब देखो ये पावर बनेगा आपका थर्टी टू, लगता है हमने पहले गलत ही जोड़ दिया था, चलो ये थर्टी टू आ गया, ठीक है। और नीचे हमने जो लिखा था वो तो रहेगा ही, ये k plus one by k. अच्छा नहीं, हमने वो भी सही जोड़ा था क्योंकि उसमें हमने k plus one by k से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई नहीं किया था ना। एक तो हमने यहाँ पर ये चीज़ एक्स्ट्रा अपने तरफ से लाया है ना, इसीलिए पहले ही ये थर्टी टू आ गया। और जो मैंने पहले तरीका आपको बताया था शॉर्टकट वाला, उसमें हमने k plus one by k से मल्टीप्लाई नहीं किया था, इसीलिए इसका संख्या बढ़ नहीं रहा था, वो थर्टी वन ही आ रहा था, और जब मल्टीप्लाई कर रहे थे तो थर्टी टू आ रहा था। ऑप्शन भी सही है। आगे बढ़ते हैं, उनतीस नंबर क्वेश्चन में ये दिया है, ये दिया है, ये पूछ रहा है, ठीक है। अच्छा एक बात समझो, अगर P और Q का प्रोडक्ट थ्री है तो मैं P और Q को थ्री और वन मान सकता हूँ या वन और थ्री मानूंगा। अब मान लो अगर P को मैं थ्री मानूं और इसको वन मान लूं तो तीन दूना छह और पांच एक ग्यारह बनेगा, नहीं बात बना।
अच्छा, और अगर थ्री इसको मान लूँ और वन इसको मान लूँ तो पाँच तिया पंद्रह और दो, ये ज़्यादा ही बन गया, तो बात इसका मतलब बन नहीं रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं, तो फिर हम सॉल्यूशन करते हैं दूसरे, इसको बेसिक से सॉल्व कर देते हैं, हालांकि बेसिक नहीं मानिए उसको। बेसिक्स में जाने के लिए आपको फोर क्यूब पी का पावर चाहिए, तो हम इसको दोनों तरफ का स्क्वायर कर देते हैं। दोनों तरफ स्क्वायर करोगे तो ये फोर पी स्क्वायर, ठीक है, और plus A square plus B square पाँच पच्चे पच्चीस और क्यू स्क्वायर और प्लस टू ए बी बनेगा तो पाँच दूना दस दूना बीस पी क्यू बनेगा, और राइट साइड में बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, ठीक है। अब देखो ये चीज़ तो हमें निकालना ही है, तो इसको एक्स लिख देता हूँ और ये हो गया बीस, और पी क्यू के जगह पर मैंने तीन रख दिया और राइट साइड में एक सौ चौवालीस, तो एक्स की वैल्यू एक सौ चौवालीस में से साठ माइनस कर दो तो लास्ट में चार आ जाएगा, और चौदह में से छः माइनस करोगे तो आठ, यानी कि एटी फोर। आगे बढ़ते हैं और आज के आखिरी प्रश्न पर आ जाते हैं अपना, ठीक है। आज का जो आखिरी क्वेश्चन है वो है question number thirty. Question number thirty की बात करोगे तो ए माइनस बी दिया है, ए बी दिया है और A cube minus B cube पूछ रहा है। फिर से उसी तरह से आपसे पूछ लिया गया, ठीक है। ये देख के भी आप बता सकते हो। देखो ये दस और माइनस का पाँच रख दें, दस माइनस नहीं पंद्रह और माइनस का दस रख दें तो चल जाएगा, पंद्रह माइनस दस पाँच आ जाएगा और पंद्रह गुना में दस ये आपका एक सौ पचास बन जाएगा। तो ये पंद्रह का क्यूब और माइनस दस का क्यूब, ठीक है। अब देखो पंद्रह का क्यूब कितना होता है ये आपको पता होना चाहिए, और दस का क्यूब तो आपको मालूम ही है। लास्ट में पाँच आएगा, ये कोई भी बंदा बता सकता है, ठीक है, सेवेंटी फाइव, क्योंकि इकतीस पचहत्तर होता है पंद्रह का क्यूब। और अगर नहीं याद है आपको या फिर ऐसे नहीं सॉल्व करना चाहते हैं तो आप दोनों साइड क्यूब कर लो, यही बेटर होगा। दोनों साइड क्यूब भी नहीं करना चाहते हो तो आप A cube minus B cube का फॉर्मूला लगाओ, ये तो कम से कम कर सकते हो। ये होगा ए माइनस बी का होल क्यूब, ठीक है, और प्लस का थ्री ए बी, ठीक है। फॉर्मूला आप पुट कर दो ए माइनस बी, तो ए माइनस बी तो पाँच है, पाँच का क्यूब कितना बन जाएगा, यार हमने लगता है गलत लिख दिया कुछ, या रख के देखते हैं। चलो पाँच का क्यूब 125 और थ्री और ए बी की जगह पर 150, तो ये आ गया 125 और 150 यहाँ, नहीं नहीं गड़बड़ जा ही रहा है, नहीं तो आंसर आ जाता ना। A cube minus B cube जो अगर आप निकालोगे तो ए क्यूब और माइनस बी क्यूब और माइनस का three A B into A plus B. हाँ देखो एक गलत फॉर्मूला हमने गलत लिख दिया था। जैसे मान लो हम लिखें ए माइनस बी का होल क्यूब और माइनस है तो हम प्लस लिखेंगे थ्री ए बी और इंटू का ए माइनस बी, ये लिखना था बेसिकली फॉर्मूला। तो ए माइनस बी का होल क्यूब यानी पाँच का क्यूब हो गया आपका एक सौ पच्चीस और प्लस थ्री ए बी तो पंद्रह तिया पैंतालीस साढ़े चार सौ, एक सौ पचास रखेंगे तो, और ए माइनस बी फिर से आप पाँच रखोगे तो ये आ गया एक सौ पच्चीस और प्लस ये जीरो और पाँच पच्चे पच्चीस और चार पच्चे बीस और दो बाईस। तो ये अब ऐड करोगे तो तेईस पिछहत्तर आ जाएगा ऑप्शन डी। तो ये बाई फॉर्मूला हो गया और ये आखिरी क्वेश्चन था, इसके बाद क्वेश्चन नहीं है। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर से वीडियो को लाइक कर दें। ये बार बार कहने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपके लिए जितना, आप लोगों के लिए जितना मेहनत कर रहा हूँ, ये चीज़ कहना नहीं चाहिए था, ठीक है। लेकिन क्या करें, वीडियो अगर एक हज़ार चलता है तो एक हज़ार में से सौ लाइक्स भी नहीं आ पाते हैं, बताओ, ठीक है। तो आई होप कि आप लाइक और कमेंट ज़रूर करोगे, क्योंकि आप लाइक करते हो और कमेंट करते हो तो कमेंट पढ़ने के बाद जो एक तरह से मोटिवेशन मिलती है तभी जा कर के वीडियो बनाने का मन करता है। ऐसे अदरवाइज कमेंट्स नहीं आते हैं तो इसीलिए फिर बीच में एक एक दो दो दिन वीडियो नहीं आ पाता है। तो आई होप कि आप लोग बात को समझोगे और वीडियो को पूरी तरीके से सपोर्ट करोगे और चैनल को भी। Thank you.